दोस्तों तुम्हें पता ही होगा कि सबका पिछोंडा तो पीछे ही होता है, लेकिन इस लड़की का पिछवाड़ा इसके मुंह पर होता है और मुंह पिछवाड़े की जगह पर होता है, जिस वजह से सब इसका मजाक उड़ाते हैं और ना ही इसका कोई बॉयफ्रेंड बन पाता। इस movie में जितने भी लोग हैं कोई ना कोई किसी बीमारी से पीड़ित हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये लड़की कैसे कैसे अपने लाइफ को एक्सपेंड करती है। तो दोस्तों movie की शुरुआत इसी लड़की लाना से होती है, जिसका पिछवाड़ा इसके मुंह पर और मुंह पिछवाड़े पर होता है, जिस वजह से वो काफी उदास रहती थी। लाना अपने इस अजीब से फेस के कारण अकेला रहना ही पसंद करती थी, लेकिन कुछ समय बाद वो डिसाइड करती है कि वो बिना अपना चेहरा छुपाए रेस्टोरेंट में जाएगी। लेकिन जब लाना रेस्टोरेंट में जाती है तो वहाँ की वेटर लाना को देखकर उसका मजाक उड़ाने लगती है। ये सब देखकर लाना को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि उसका चेहरा नॉर्मल लोगों की तरह नहीं होता। लाना ने इस रेस्टोरेंट में आने से पहले इंस्टाग्राम पर अपनी एक फोटो अपलोड की थी, लेकिन इंस्टाग्राम ने वो फोटो हटा दी। इसकी वजह ये थी कि वो फोटो अश्लीलता को शो कर रही थी, यानी समझ रहे हो ना, फोटो में नंगापन। अब यहाँ पर वही वेटर लाना के लिए गर्म सूप लेकर आती है, जिसे लाना एक पाइप और कुप्पी की मदद से अपने पिछवाड़े यानी मुंह से पीती है, क्योंकि उसका मुंह नीचे होता है। सूप पीने के बाद जब लाना अपने घर जा रही थी तो वहां तो बदमाश लौंडे उसे छेड़ने लगते हैं और लाना के फेस को देखकर उसका मजाक उड़ाने लगते हैं। तो लाना किसी न किसी तरह से उन दोनों से बचकर अपनी कार लेकर वहां से भाग जाती है। इसके बाद हम एक क्रिश्चियन नाम के लौंडे को देखते हैं जो बहुत ही ज्यादा उदास होता है, क्योंकि एक तो उसमें डिसऑर्डर होता है और दूसरा उसके पिता उसे बचपन में ही छोड़कर चले गए थे, यानी कि उनकी मौत हो गई थी। क्रिश्चियन को अपने पिता के बारे में कुछ भी याद नहीं होता सिवाय उनके हाथ पर बने मरमेड के टैटू के अलावा। क्रिश्चियन के पैर बिल्कुल ठीक होते हैं, लेकिन उसे ऐसा लगता है कि उसके पैर उसके नहीं है, क्योंकि असल में क्रिश्चियन जलपरी बनना चाहता था, इसीलिए वो अपना ज्यादातर समय व्हील चेयर पर बैठकर ही बिताता था। उसकी बीमारी की वजह से क्रिश्चियन की माँ उसे एक थेरेपिस्ट के पास लेकर जाती है और वहां पर वो अपनी माँ से ही बहस करने लगता है और इसी बहस के बीच क्रिश्चियन की माँ उसे व्हील चेयर से नीचे गिरा देती है, जिस वजह से उसकी टांगों से खून निकलना शुरू हो जाता है। इसीलिए उसकी माँ उस थेरेपिस्ट के सामने ही क्रिश्चियन की पैंट नीचे कर देती है, जहां हम देखते हैं कि उसकी टांगों पर काफी सारे घाव हैं जो उसने खुद ही किए थे। अब क्रिश्चियन को काफी ज्यादा अजीब लगता है तो वो वहां से भाग जाता है। क्रिश्चियन अब अपने पैरों से छुटकारा पाना चाहता था, इसीलिए वो एक रोड पर डस्टबिन के पास लेटकर अपने दोनों पैरों को फैला देता है ताकि कोई गाड़ी वाला उसके पैरों को कुचल के चला जाए, जिससे उसे हमेशा हमेशा के लिए अपने पैरों से आजादी मिल जाए। अब कुछ ही देर बाद वहां पर लाना की गाड़ी आती है जो तेज रफ्तार से क्रिश्चियन के पैरों को कुचल देती है, लेकिन क्रिश्चियन फिर भी लाना को देखकर मुस्कुरा रहा था। उधर लाना ये सब देखकर डर जाती है, उसके चेहरे के हाव भाव बता रहे थे कि वो बहुत घबरा गई है और वहीं क्रिश्चियन की मौत हो जाती है। अब उसे इस दुनिया से आजादी मिल जाती है। इसके बाद लाना अपने घर जाती है। वहां जाते ही वो अपने आप को कोसती है कि उसने गलती से ही सही लेकिन क्रिश्चियन को मार डाला था, इस वजह से वो अपने पिता से भी बात नहीं करती।
अब इसके कुछ दिनों बाद लाना का बर्थडे होता है तो वो अपने पापा के साथ ही अपना बर्थडे मनाने लगती है, क्योंकि उसकी कोई भी सहेली नहीं होती, इसलिए वो अपने पिता को ही अपना सब कुछ मानती है। लेकिन तभी साइड में रखे टीवी में एक न्यूज़ चलती है कि किसी कार वाले ने एक इंसान को टक्कर मार दी और टक्कर मारने के बाद वो वहां से भाग गया। ये सुनकर लाना के पापा कहते हैं कि इस दुनिया में कैसे कैसे घटिया लोग हैं जो किसी के साथ बेवजह ऐसा करते हैं। अब ये सुनकर लाना और भी टूट जाती है। अब इसके बाद लाना के पापा उसे एक बर्थडे गिफ्ट देते हैं जो कि एक हॉर्स का मास्क होता है, ताकि वो अपना फेस दूसरे लोगों से छुपा सके। पर लाना को ये गिफ्ट जरा भी पसंद नहीं आता, इसीलिए वो रोने लगती है और उसी वक्त वो अपना घर छोड़ने का ठान लेती है। अब घर से बाहर निकलते ही लाना को फिर से वो दोनों बदमाश लड़के मिलते हैं जो उसे पहले मिले थे। वो लाना को अपने साथ ले जाते हैं और उसका रेप करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इससे पहले वो ये सब हो पाता, लाना उन दोनों का हथियार काट कर वहां से भाग जाती है। अब लाना सुसाइड करने का फैसला करती है क्योंकि उसे अपनी लाइफ जीने का कोई खास मकसद नहीं दिख रहा था। अब जैसे ही लाना ब्रिज से कूदने वाली होती है तो वो वहीं पर बेहोश हो जाती है। इसके बाद हम एक इसाक नाम के आदमी को देखते हैं जो अपनी गर्लफ्रेंड की फोटो को देखकर हाथ गाड़ी चला रहा था, लेकिन उसकी गर्लफ्रेंड भी एक बीमारी से पीड़ित थी जिसकी वजह से उसका फेस नॉर्मल लोगों से बिल्कुल अलग था। तभी वहां पर इसाक की मां आती है और अपने बेटे को इस हालत में देखकर वो बेहोश हो जाती है। दरअसल उसे पैनिक अटैक आया था। इसाक की मां उससे बिल्कुल भी खुश नहीं थी क्योंकि वो एक अजीब सी लड़की से प्यार करता था, जिस वजह से उसकी मां उसे घर से बाहर निकाल देती है। तो फिर इसाक अपनी गर्लफ्रेंड एना को कॉल करता है, लेकिन अब एना का अफेयर किसी और लड़के के साथ चल रहा था जिसका नाम बैली होता है। वो भी काफी ज्यादा अजीब सा था क्योंकि वो किसी हादसे में पूरा जल गया था। वो दोनों साथ में अपना समय काफी अच्छे से बिता रहे थे। दूसरी तरफ इसाक ऐसे लोगों को बहुत प्यार करता था जो कि डिसेबल होते हैं, यानी कि वो लोग पहले से ही किसी बीमारी से पीड़ित होते हैं। अब वहां पर बैली एना से कहता है कि वो इसाक से अपने सारे रिश्ते नाते तोड़ दे, तो एना इसाक को अपने घर पर बुलाती है, जहां इसाक अपने दिल की सारी बात एना को बताता है। वो उसे ये भी बताता है कि वो डिसेबल लड़कियों को काफी ज्यादा पसंद करता है, लेकिन जब ये बात एना को पता चलती है तो उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। तो वो तुरंत इसाक को एक चांटा मारती है और उससे ब्रेकअप कर लेती है। ब्रेकअप करने के बाद एना उसे कुछ पैसे देती है ताकि वो अपना गुजारा कर सके। अब इसके बाद डिप्रेशन में आकर इसाक ब्रिज पर सुसाइड करने जाता है, लेकिन तभी उसके कानों में एक रिंग बजने की आवाज आती है जो कि लाना के फोन में से आ रही थी। वहीं लाना के डैड का फोन आ रहा होता है तो इसाक उसे उठाता है और तभी लाना भी उठ जाती है। जब इसाक लाना को देखता है तो उसे देखते ही इसाक को पहली नजरों वाला प्यार हो जाता है। अब इसके बाद इसाक लाना को उसके घर ले जाता है, जहां लाना के डैड लाना को वापस घर लाने के लिए इसाक को thank you बोल रहे होते हैं।
तभी लाना टीवी पर क्रिश्चियन की मौत की न्यूज़ सुनती है तो उसे पता चलता है कि वो तो पहले से ही सुसाइड करना चाहता था। ये सब सुनकर वो बहुत अच्छा फील करती है। अब इसके बाद लाना और इसाक एक दूसरे से मिलते हैं। इसाक तो लाना से पहली नज़रों में ही प्यार कर बैठा था और लाना को भी अब इसाक से प्यार होने लगा था। इसके बाद वो दोनों किस करते हैं और अपनी खुशी को सेलिब्रेट करते हैं। movie के लास्ट में दिखाया जाता है कि क्रिश्चियन अब जलपरा बन चुका था और अब वो बहुत खुश था और यहीं पर ये movie खत्म हो जाती है। दोस्तों इस movie का नाम Skin है जो कि साल दो हज़ार सत्रह में रिलीज हुई थी। I hope अगर आपको मेरा एक्सप्लेन पसंद आया हो तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आपको ये movie देखनी है तो आप हमारे टेलीग्राम के चैनल से देख सकते हो।